हरे कृष्णा। आप सबको आने वाले नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। जो आने वाला साल है आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आए, आपका जीवन मंगलमय हो, आपको अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति हो और आपके जीवन के जो उद्देश्य हैं आप उनको पूर्ण करने के लिए उस उद्देश्य में आगे बढ़ सकें। तो जो ये जाने वाला साल है इसमें बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे कष्ट सहन किए, बहुत सारे लोगों की मृत्यु हुई, बहुत सारे लोगों ने अपने परिवारजनों को खो दिया, बहुत लोगों ने बीमारी से कष्ट उठाया। कुछ लोगों का तो ये भी मानना है 2020 था वो इतना भयंकर था, इतना बुरा था कि उसको तो हम अपने जीवन से एक निकाल ही दें। और सब लोग आने वाले साल की ओर बड़े उत्साह से देख रहे हैं। पर जो ये जाने वाला साल है उसकी ओर देखकर भी हमें ये सोचना चाहिए कि इस साल में हमने क्या खोया और क्या पाया। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को बहुत कष्ट हुआ, पर बहुत सारे लोगों ने ऐसी भी बहुत सारी चीज़ें की जो कभी अपने जीवन में नहीं कर पाए। हमारे पास अपने परिवार के साथ बिताने के लिए अधिक समय था, लोग शुद्ध वायु में सांस ले पाए, नदियां स्वच्छ हो गई, वातावरण, आकाश स्वच्छ हो गया। हम कुछ ऐसी चीज़ें कर पाए, अपनी कुछ ऐसी हॉबीज़ को पूरा कर पाए जो पहले कभी नहीं कर पाए, हमारे पास समय ही नहीं था। लोग अपने परिवार के साथ, अपने माता पिता, भाई बहनों के साथ अधिक समय व्यतीत कर सके। तो इस जाने वाले साल में भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। एक चीज़ जो सीखने को मिली वो ये है कि ये जीवन हमारा कभी भी समाप्त हो सकता है। लोग हमेशा सुख की प्राप्ति करने की इच्छा रखते हैं और कष्टों से हमेशा बचकर रहना चाहते हैं, पर हमें समझना चाहिए कि ये जो जीवन है वो क्षणभंगुर है। जैसे महाभारत में एक कथा आती है, जब युधिष्ठिर महाराज को यक्ष ने प्रश्न किया कि इस संसार में सबसे आश्चर्य की बात क्या है, युधिष्ठिर महाराज ने उत्तर दिया कि सबसे आश्चर्य की बात है इस संसार में सब लोग मृत्यु को प्राप्त हो रहे हैं, पर फिर भी दूसरे यही सोचते हैं कि मेरी मृत्यु कभी नहीं होगी। आहनि आहनि भूतानि गच्छन्ति यमालयम शेष स्थावर विच्छन्ति किम आश्चर्य मत्परम। इससे ज़्यादा अधिक आश्चर्य की क्या बात हो सकती है कि दूसरों को मृत्यु आते हुए देखकर भी हमें लगता है मुझे मृत्यु नहीं आएगी। तो हमें ये समझना चाहिए कि ये जीवन कभी भी नष्ट हो सकता है और कैसे हम अपने जीवन के उद्देश्य को हासिल कर सकें, कैसे हम अपने जीवन को अच्छे से व्यतीत कर सकें। तो जब भी नववर्ष आता है तो लोग अपने कुछ रेजोल्यूशंस बनाते हैं कि मेरे ये New Year में ये गोल है, मैं इन चीज़ों को प्राप्त करना चाहता हूँ। जी हाँ, नए साल का रेजोल्यूशन बनाइए। रेजोल्यूशन शब्द कहाँ से आता है? रेजोल्यूट। रेजोल्यूट का संस्कृत शब्द क्या है? संकल्प। तो हमें संकल्प लेना चाहिए कि मैं अपने जीवन में क्या हासिल करना चाहता हूँ। बहुत सारे लोग संकल्प बनाते हैं, मैं अच्छी नौकरी प्राप्त करना चाहता हूँ, मैं अपनी नौकरी में प्रमोशन लेना चाहता हूँ, मैं अच्छा व्यवसाय बढ़ाना चाहता हूँ। कुछ लोग अपने स्वास्थ्य संबंधी गोल बनाते हैं कि मैं अपना वेट लॉस करना चाहता हूँ। कुछ लोग अपना गोल बनाते हैं कि मैं अपने संबंधों को, अपने परिवार के लोगों के साथ अपने संबंधों को सुधारना चाहता हूँ। जी हाँ, सब तरह के गोल बनाइए, पर साथ में सबसे जो ज़रूरी लक्ष्य है वो है कि हम भगवान की भक्ति में आगे बढ़ सकें। संकल्प लेना आसान है, पर संकल्प को निभाना वो बड़ी बात है। तो सब लोग रेजोल्यूशन लेते हैं नव वर्ष पे, और ज़्यादातर जो रेजोल्यूशन है वो 15 दिन में, 30 दिन में सब खत्म हो जाते हैं। किसी चीज़ को बनाना और तोड़ना तो आसान है, पर उसको पालन करना बड़ा मुश्किल है। लोग संकल्प लेते हैं कि मुझे अपनी हेल्थ इंप्रूव करनी है, अपना 20 किलो भार कम करना है। तो 1 जनवरी को जितने भी ये जिम होते हैं उनका रजिस्ट्रेशन सबसे ज़्यादा होता है, पर 30 जनवरी आते आते वो आधी रजिस्ट्रेशन, आधी मेंबरशिप कैंसिल हो जाती है, क्योंकि लोग अपना रेजोल्यूशन निभा नहीं पाते। को लगता है चलो आज नहीं कल करेंगे, कल नहीं परसों करेंगे। हम बोलते हैं कल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पर लोग बोलते हैं आज करे सो कल कर, कल करे सो परसों, इतनी भी क्या जल्दी है जब जीना इतने बरसों। तो आज 2020 ने हमें ये सिखा दिया कि मृत्यु किसी भी समय आ सकती है, और अगर आपको आपके जीवन का कुछ लक्ष्य है तो उसको प्राप्त करने के लिए उसके प्रति सचेत रहिए, उसके प्रति जागरूक रहिए। हमें लक्ष्मण बनना है। लक्ष्मण का अर्थ क्या है? जो अपने जीवन के लक्ष्य के प्रति जागरूक हो। और जीवन का सबसे अहम लक्ष्य है इस मनुष्य जन्म को प्राप्त करके हम ये समझें कि इस भौतिक संसार के अंदर इतने दुख क्यों हैं। मैं इन दुखों को नहीं चाहता, पर ये दुख मुझे ज़बरदस्ती क्यों मिलते हैं? ये जन्म, मृत्यु, बुढ़ापा, ये सब जो रोग हैं, कोई भी इनको प्राप्त करना नहीं चाहता, फिर भी ये ज़बरदस्ती आते हैं। ये संसार सब क्या है?
भगवान कौन है, मेरा भगवान के साथ क्या संबंध है। तो हमारे जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य ये है कि भगवान को समझें, भगवान की भक्ति में आगे बढ़ें। तो हमें अपने जीवन का जो नए साल का जो रेजोल्यूशन है वो ये होना चाहिए, सबसे पहला रेजोल्यूशन कि हम भक्ति में आगे बढ़ें। और रेजोल्यूशन को निभाने के लिए हमें किसी की सहायता की आवश्यकता है। हमें कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए, ऐसा मेंटर चाहिए, ऐसा गुरु चाहिए जो हमें हमारे संकल्प से डिगने ना दे, जो हमेशा हमें प्रोत्साहन देता रहे अपने गोल को प्राप्त करने के लिए। तो भक्तों का जो संग है वो परम आवश्यक है। Association of devotees. पहले तो मनुष्य जन्म मिलना एक बहुत ही दुर्लभ चीज़ है, और मनुष्य जन्म पाकर भक्तों का संग प्राप्त होना ये उससे भी ज़्यादा दुर्लभ है। और भक्तों का संग बार बार मिलता रहे, हम भगवान की भक्ति में आगे बढ़ते रहें, ये परम दुर्लभ है। तो हमें चाहिए कि हम अपने जीवन का एक लक्ष्य बनाएं। इस आने वाले साल में हम ये दृढ़ संकल्प लें कि मुझे भगवान की भक्ति में आगे बढ़ना है। आपके जीवन के बाकी भी और लक्ष्य हो सकते हैं, अपना स्वास्थ्य सुधारना, अपने परिवारजनों के साथ संबंध सुधारना, अपना आर्थिक व्यवस्था को सुधारना, पर सबसे ज़रूरी है भक्ति के प्रति आपका जो लक्ष्य है, जो रेजोल्यूशन है, जो संकल्प है। सुबह जल्दी उठना, सुबह जल्दी उठकर भगवान के नाम का जप करना, नियम पूर्वक भगवान की कथा का श्रवण करना, भक्तों का संग करना। तो आइए हम सब मिलकर ये संकल्प लें कि आने वाले साल 2021 में हम पूर्ण रूप से भगवान की भक्ति में आगे बढ़ने के लिए उत्साहपूर्वक काम करें। तो हम कामना करते हैं कि आने वाला नव वर्ष आपको अपने जीवन के उद्देश्य प्राप्त करने के लिए, आपको जीवन में सफलता प्रदान करने के लिए सहयोगी हो, आपके जीवन मंगलमय हो, आपका जीवन सुखमय हो। भगवान की आपके ऊपर सदा कृपा बनी रहे। Hare Krishna. Wish you a very happy new year.